राजदानी रायपूर के निवाज इस्तल में राजासु मंत्री टंकराम वर्मा ने मीडिया से तमाम मुद्दो पर चर्चा की है। कॉंग्रेस पार्टी के बैटक को लेकर उन्होंने कहा कि चतिस गड़ के विदान सभा चुनाओ के समय से ही उनके बीच में आपस में घमासान मचा हुआ है। पांच साल में ही सत्ता से बाहर कैसे और क्यों हो गए थे उनको ये पता नहीं है। लोग सभा चुनाओ में भी एक तरफा सफाया हो गया है। इस कारण उनके बीच आरोप प्रत्यारोप चल रहा है। देखे ये अपनी कांग्रेस पार्टी की उनकी अपनी बात है और आप सबको पता है कि 36 गड़के विधान सभा चुनाओ के समझ से ही उनके बीच में आपस में घमासान मचा हुआ है। पांच साल में ही सत्ता से क्यों कैसे बाहर हो गए सबको पता है। कि उनके राज में भरष्टाचार, अत्याचार, अन्याय, मुनाफा खोरी ये सब बढ़ गया था। उसके कारण सरकार को हटना पड़ा। और अभी लोकसभा चुनाओं में भी एक तरफा सफाया हो गया। तो इनके कारण आरोप प्रत्यारप उनके बीच चल रहा है। और ये उनकी पार्टी की अंद्रोनी मामला है। झाल